देखो आपको याद होगा जब हम लोग functions पढ़ रहे थे तो functions में हम लोगों ने नंबर ऑफ functions के बहुत सारे क्वेश्चंस किए थे। एक्चुअली वो नंबर ऑफ functions का कॉन्सेप्ट जो है वो परमुटेशन एंड कॉम्बिनेशन से ही आया है। देखो क्या होता है, जैसे मान लो हमारे पास एक सेट है और सेट में मान लीजिए ए वन, ए टू से लेकर के ए एम एलिमेंट्स हैं, और दूसरा सेट मान लीजिए बी है और इसमें बी वन, बी टू से लेकर के बी एन एलिमेंट्स हैं। ठीक, अब हमसे कहा जाए कि total number of functions from A to B, A से लेकर बी तक कितने functions बनेंगे। देखो अब इसका मतलब ये हुआ कि जैसे आप ऐसे समझो कि मेरे पास एम बॉल्स हैं और एन बॉक्सेस हैं। देखो अब बॉल्स और बॉक्स वाला जो सवाल था उसमें क्या था कि मैंने बताया था कि मान लो बॉक्स बहुत बड़े-बड़े हैं और एक बॉक्स में कितनी गेंदें भी जा सकती हैं। तो जैसे ए वन को रखने के एन तरीके, ए टू को भी रखने के एन तरीके, क्योंकि देखो फंक्शन में क्या होता है कि दो पॉइंट सेम जगह पर जा सकते हैं। जैसे मान लो ए वन है, ए टू है, ए थ्री है, बी वन है, बी टू है, बी थ्री। तो ऐसा हो सकता है कि दो पॉइंट सेम वाई ले लें, मतलब दो अलग-अलग एक्स सेम वाई ले लें, ऐसा हो सकता है। दो अलग-अलग एक्स के लिए वाई सेम हो सकता है, है ना। ऐसा भी हो सकता है तीनों एक्स के लिए वाई सेम हो जाए। तो मतलब सारी की सारी गेंदें एक ही डिब्बे में जा सकती हैं, फंक्शन में ऐसा हम मानते हैं। लेकिन ऐसा नहीं होता है कि एक एक्स के लिए दो अलग-अलग वाई हो जाएं। एक एक्स के दो वाई होते हैं तो फिर वो फंक्शन नहीं कहा जाता। वन एक्स के लिए टू वाई नहीं हो सकते, मतलब एक बॉल दो अलग-अलग डिब्बों में जा नहीं सकती, और वो तो वैसे भी नहीं जा सकती है। एक गेंद दो अलग-अलग डिब्बों में तो वैसे भी नहीं जा सकती है ना। हाँ, दो गेंदे, तीन गेंदे, चार गेंदे सेम डिब्बे में आ सकती हैं। तो यही चीज फंक्शन में भी होती है। दो एक्स, तीन एक्स, चार एक्स के लिए सेम वाई हो सकता है, लेकिन एक्स के लिए अलग-अलग वाई नहीं हो सकते। तो मतलब ये वही बॉल्स और बॉक्सेस वाला ही सवाल है कि हमारे पास एम डिफरेंट बॉल्स हैं और एन डिफरेंट बॉक्सेस हैं, हमें बॉल्स को बॉक्सेस में रखना है, एक बॉक्स में कितनी भी बॉल जा सकती है। तो देखो जैसे ए वन, ए वन को रखने के कितने वेज होंगे, एन, ए टू को रखने के भी एन वेज, ए थ्री को रखने के भी एन वेज, सबके एन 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 वेज होंगे। तो आंसर क्या हो गया बोलो, एन की पावर एम हो गया, total number of functions from A to B. और ये हमने पढ़ा था। देखो अब जैसे इसमें अगला होता है कि total number of one one functions. देखो total number of one one functions, total number of one one functions. अब वन वन में क्या होता है कि दो एक्स सेम वाई पर नहीं जाएँगे। वन वन में क्या होता है, अलग अलग एक्स का, मान लो ये ए वन है, ए टू है, ए थ्री है, और ये मान लो बी वन है, बी टू है, बी थ्री है, तो अलग अलग एक्स का वाई अलग अलग होना चाहिए, ऐसा वन वन में होता है। तो मतलब अब एक बॉल एक ही जगह पर जाएगी, तो अब अगर एक बॉल एक ही जगह पर जाएगी तो ऑब्वियस है जो एन है वो एम से है ना बराबर या इक्वल होना चाहिए, ग्रेटर या इक्वल होना चाहिए, एन ज़्यादा होना चाहिए और एम कम होना चाहिए, तभी एक बॉल एक ही जगह पर जा सकती है। वरना अगर मान लो बॉक्सेस कम हुए और बॉल्स ज़्यादा हुई तो एक बॉल एक डिब्बे में नहीं रख सकते, है ना। तो इसके लिए बॉक्सेस जो है वो बॉल्स की तुलना में ज़्यादा होने चाहिए, हाँ, या बराबर भी हो सकते हैं। तो एन एम से ग्रेटर या इक्वल होना चाहिए, तभी हम वन वन फंक्शन बना सकते हैं, है ना। वन वन फंक्शन का मतलब क्या कि एक एलिमेंट एक ही जगह पर जाएगा, एक बॉल एक ही बॉक्स में जाएगी, ध्यान दो। तो अब देखो जब एक जगह पर एक ही चीज जाती है तो इसी को हम परमुटेशन कहते हैं। तो ये वैल्यू क्या हो जाएगी, ये वैल्यू हो जाएगी एन पी एम, ध्यान दो एन पी एम। लेकिन इसके लिए एन को एम से ज्यादा होना चाहिए तभी ऐसा पॉसिबल होगा। तो एक जगह पर एक ही चीज रखनी है और इसी को हम परमुटेशन कहते हैं कि एक जगह पर एक ही चीज रखनी है, है ना, क्योंकि एक एक्स के लिए एक ही वाई होना चाहिए, दो अलग-अलग एक्स के लिए अब सेम वाई नहीं हो सकता। अब हमें एक बॉक्स में एक ही बॉल रखनी है, तभी हमें number of one one functions मिलेंगे। देखो तीसरी बात, number of onto functions, number of onto functions. तो ऑन टू functions देखो कब बनेंगे, ऑन टू फंक्शन में क्या होता है, ऑन टू फंक्शन में कोई भी एलिमेंट खाली ना छूटे बी का। अब देखो जैसे यहां पर बी के दो एलिमेंट खाली छूट गए, ये ऑन टू नहीं होगा। तो ऑन टू के लिए कोई भी एलिमेंट खाली नहीं छूटना चाहिए, और वो तभी पॉसिबल होगा जब m जो है वो n से ज्यादा या कम हो। अगर मान लो गेंदे हैं कम और डिब्बे ज्यादा हैं तो डिब्बा तो खाली छूटेगा ही। मान लो तीन गेंदे हैं और पांच डिब्बे हैं तो भाई दो डिब्बे तो खाली छूटने ही छूटने हैं। तो अब यहां पर गेंदों की संख्या डिब्बों से ज्यादा होनी चाहिए, मतलब m greater equal to n होना चाहिए, इक्वल भी हो सकता है, क्योंकि ऑन टू functions में हम ये चाहेंगे इस सेट का कोई भी एलिमेंट खाली मत छूटे, है ना। ऑन टू फंक्शन में हम ये चाहते हैं कि सेट बी का कोई भी एलिमेंट खाली नहीं छूटना चाहिए। अगर सेट के एलिमेंट खाली छूटे, अगर सेट बी के एलिमेंट खाली छूटे तो क्या होता, वो फंक्शन ऑन टू नहीं होता। तो इसके लिए मतलब ये हुआ कि कोई भी डिब्बा खाली ना छूटे। अब तुमको मैंने कॉन्सेप्ट बताया था कि एन गेंदे हैं, आर डिब्बों में रखनी है और कोई डिब्बा खाली ना छूटे। आपको याद होगा ये कॉन्सेप्ट, है ना, कि एन बॉल्स हैं, एन बॉल्स हैं, इनको आर बॉक्सेस में रखना है और हम चाहते हैं कोई भी बॉक्स एम्प्टी ना रहे, नो बॉक्स इज एम्प्टी। तो फार्मूला क्या था, आर की power n minus R C one R minus one की power n plus R C two. मैंने बताया था, देखो ये फार्मूला कई जगह पर अपने काम आया, कोई भी बॉक्स खाली ना छूटे, तो यही फार्मूला यहां पर लगाना है, है ना। देखो कैसे, ये एन और ये आर, ये एन और ये आर, तो क्या हुआ बोलो, एन की power m minus n C one n minus one की power m plus n C two n minus two की power m minus n C three n minus three की power m and so on, ऐसे चलता रहेगा। तो ये ऑन टू फंक्शन का फार्मूला वही है जो हम बॉल्स और बॉक्सेस के केस में किया करते थे, ऑन टू functions, है ना। अब देखो क्या होता है, इसी फार्मूले को हम लोग ऐसे भी लिखते हैं, क्या देखो, सिग्मा माइनस वन की power n minus r n C r r की पावर एम और r varies from one to n. इसको ऐसे भी लिखते हैं, एक ही बात है, ये दोनों सेम चीजें हैं। सेम क्यों है, जैसे आर की जगह एन रखो तो ये टर्म मिलेगा, देखो अगर आर की जगह एन माइनस वन रखो तो ये टर्म मिलेगा, आर की जगह एन माइनस टू रखो तो अपने आप ही ये टर्म मिलता जाएगा। तो number of onto functions का ये फार्मूला और ये फार्मूला सेम है। ये फार्मूला वही है जो हम बॉल्स और बॉक्सेस वाला करते थे, कोई बॉक्स खाली ना छूटे, ठीक है। इसके बाद देखो फोर्थ में, अब देखो यहां पर ध्यान दो, ऑन टू functions के लिए एम एन से बड़ा होना चाहिए, वन वन फंक्शन के लिए एन एम से बड़ा होना चाहिए। अब हम चाहते हैं क्या, बोलो, total number of one one and onto functions, one one and onto functions, मतलब हम अब चाहते हैं बाइजेक्टिव functions. तो देखो फंक्शन बाइजेक्टिव तभी बनेगा जब m और n आपस में बराबर हो जाएं, ध्यान दो, क्योंकि हम चाहते हैं वन वन भी हो ऑन टू। वन वन कब होगा, जब एक में एक एलिमेंट जाएगा। ऑन टू कब होगा, जब कोई खाली ना छूटे। तो वैसे भी देखो ऑन टू की कंडीशन में m greater equal to n और वन वन की कंडीशन में n greater equal to m, तो दोनों कंडीशन हम चाहते हैं दोनों सेटिस्फाई हो, तो दोनों तभी सेटिस्फाई होंगी जब m और n बराबर होंगे। और ऑन टू फंक्शन का मतलब एक जगह पर एक ही चीज जाए, जैसे मान लो क्या हो रहा है, एक जगह पर एक ही चीज जाए, तो एक जगह पर एक ही चीज जाए का मतलब देखो जैसे ये हुआ कि मान लो जितनी गेंदें हैं उतने ही बॉक्सेस हैं। मान लो यहाँ पर चार गेंदें हैं और चार ही डिब्बे हैं, तो अब जैसे पहली गेंद को रखने के चार तरीके, दूसरी गेंद को रखने के तीन तरीके, फिर दो तरीके, फिर एक तरीके, देखो ये फोर फैक्टोरियल हो गया, है ना। मतलब यहाँ पर m और n बराबर हैं, जितनी बॉल्स हैं उतने बॉक्सेस हैं। तो onto functions, one one onto functions का फार्मूला हो जाएगा n फैक्टोरियल या m फैक्टोरियल या एन पी एन, कुछ भी कह लो, है ना, क्योंकि m और n बराबर हो गए, तो ये भी m है, ये भी m है। मान लो दोनों n है, दोनों n है तो फार्मूला हो गया n फैक्टोरियल, है ना। M फैक्टोरियल भी लिख सकते हैं की बात है, क्योंकि m और n बराबर है। तो ये one one n onto functions को निकालने का फार्मूला होता है। एन पी एन लिखें या एन फैक्टोरियल लिखें, बात बराबर है, क्योंकि एक जगह पर एक ही चीज रखनी है। मतलब ऐसे समझो कि चार आदमी हैं और उनके बैठने के लिए चारों कुर्सियां हैं, जितना बॉल्स हैं उतने बॉक्सेस हैं। मतलब जैसे मान लो चार आदमी हैं, उनके बैठने के लिए चार ही कुर्सियां हैं, तो चार आदमियों को चार कुर्सियों पर बैठना है तो फोर फैक्टोरियल। पांच आदमी हैं, पांच कुर्सियां हैं, उनको बैठना है तो फाइव फैक्टोरियल। वही चीज है, जितनी बॉल्स हैं उतने ही बॉक्सेस हैं। तो बॉल्स को बॉक्सेस में रखना है और एक जगह पर एक ही रखना है, तो सीधे सीधे क्या हो जाएगा बोलो, एन फैक्टोरियल या एन पी एन। देखो ये वही फार्मूला है जो हमने वन वन में लगाया था, बस एम बराबर एन कर देंगे। अगर m बराबर कर देंगे तो क्या बन जाएगा, एन पी एन। एन पी एन कह दो या एन फैक्टोरियल कह दो, बात बराबर है, ध्यान दो, ठीक है। तो ये हम लोगों ने फंक्शन में भी कॉन्सेप्ट पढ़े थे, total number of functions, one one function, onto function, one one onto function. देखो ध्यान दो, अब जैसे यहां पर मान लो हम एक फार्मूला पढ़ें कि total number of increasing functions, है ना। मान लो हमसे कहा जाए कॉन्सेप्ट कि हमको निकालना है total number of increasing functions चाहिए, है ना, increasing functions. तो अगर देखो हमें total number of increasing function चाहिए तो इसका मतलब देखो ये हुआ, अब ये हो जाएगा एनसीएम, ध्यान दो एनसीएम, एनसीएम क्यों? देखो उसकी वजह ये है, increasing फंक्शन में देखो क्या होता है कि increasing फंक्शन तब कहते हैं जब जैसे जैसे x बढ़ता जाए उसका y भी बढ़ता जाए, है ना। फंक्शन को increasing तब कहते हैं, increasing ये एक्चुअली यहां पर increasing से मतलब स्ट्रिक्टली increasing है, है ना। यहां पर increasing से मतलब है, ध्यान देना, स्ट्रिक्टली increasing। स्ट्रिक्टली increasing का मतलब जैसे जैसे x बढ़ेगा y बढ़ता जाएगा, जैसे जैसे x की वैल्यू बढ़ेगी, ध्यान देना y की वैल्यू बढ़ती जाएगी, इसको हम कहते हैं स्ट्रिक्टली increasing फंक्शन। मतलब जैसे मान लो मैंने कहा हमारे पास एक सेट ए है और एक सेट बी है। मान लो यहाँ पर है वन टू थ्री फोर और यहाँ पर है मान लो फाइव सिक्स सेवन एट। अब देखो फंक्शन increasing तब होगा कि अगर मान लो वन जाता है फाइव पर तो टू को कंफर्म में सिक्स पर जाना चाहिए, थ्री को कंफर्म में सेवन पर जाना चाहिए, फोर को एट। जैसे जैसे एक्स बढ़ेगा वाई बढ़ता जाएगा, है ना। कोई भी फंक्शन अगर increasing है तो increasing का मतलब अगर x ज़्यादा है तो करस्पॉन्डिंग y भी ज़्यादा है। जैसे जैसे x बढ़ेगा वैसे वैसे y बढ़ता जाएगा, बड़े x का बड़ा y। तो इसका मतलब देखो ये हुआ कि जैसे मान लो मैंने कहा हमारे पास one two three four, four elements हैं और यहाँ पर है वन टू थ्री फोर से लेकर टेन तक, टेन तक चीजें हैं। अब जैसे मान लो अगर वन गया थ्री पर तो टू को उससे बड़े पर जाना चाहिए, थ्री को उससे भी बड़े पर जाना चाहिए और फोर को उससे भी बड़े पर जाना चाहिए, मान लो, है ना। तो इसका मतलब देखो ये हुआ कि जैसे हम अब क्या चाहते हैं, अब एक्चुअली हम यहाँ से चार चीजों का सिलेक्शन चाहते हैं। मतलब अगर वन थ्री पर गया, टू फाइव पर गया, थ्री सेवन पर गया, तो फोर टेन पर गया, अब हम इनको अरेंज नहीं करेंगे। अगर अरेंज कर दिया तो वो हो जाएगा परमुटेशन, उल्टा नहीं चाहेंगे। मतलब हम यहाँ पर जो हमारे पास दस चीजें हैं उन दस चीजों में से चार चीजों का सिलेक्शन चाहते हैं और वो चार चीजें एक ऑर्डर में होने चाहिए। इसलिए यहाँ पर स्ट्रिक्टली increasing में हमें जो फार्मूला यूज करना है वो एन सी एम का यूज करना। और ध्यान देना यही फार्मूला स्ट्रिक्टली decreasing के लिए भी है। Also equal to total number of strictly decreasing function, एक ही बात है, है ना, total number of strictly decreasing function. तो मतलब स्ट्रिक्टली increasing फंक्शन के लिए भी एनसीएम है और स्ट्रिक्टली decreasing फंक्शन के लिए भी एनसीएम है, ध्यान देना। और एक बात और ध्यान देना, अब यहाँ पर n को m से ग्रेटर या इक्वल होना चाहिए तभी ये सही है। इसके एलिमेंट इससे ज़्यादा होने चाहिए या बराबर होने चाहिए तभी ये फार्मूला सही है, नहीं तो ये फार्मूला गलत हो जाएगा, ध्यान देना, ठीक है। अच्छा, अब देखो एक कॉन्सेप्ट आता है जिसमें हम लोग क्या करते हैं, इसी में देखो ये नंबर ऑफ functions के कॉन्सेप्ट है सारे, जिसमें हम लोग क्या करते हैं, देखो इसमें हम लोग क्या करते हैं, नॉन decreasing फंक्शन निकालते हैं या नॉन increasing. जैसे मान लो यहां पर एन एलिमेंट्स हैं, इस सेट में ए वन ए टू से लेकर के ए एन तक एलिमेंट्स हैं, और मान लो इस सेट में बी वन बी टू से लेकर के बी आर तक आर एलिमेंट्स हैं, इसमें एन एलिमेंट्स हैं, इसमें आर एलिमेंट्स हैं। अब हमको चाहिए है देखो total number of non decreasing functions, non decreasing functions या नॉन increasing फंक्शन भी चाहिए हो सकता है, नॉन increasing फंक्शन भी चाहिए हो सकता है, और दोनों का ही आंसर होता है n plus r minus one C r minus one. देखो अब ये फार्मूला हमको याद है, इसलिए हमने देखो ये एलिमेंट बदल दिए, इसको n कर दिया, इसको r कर दिया, तो ये आंसर होता है n plus r minus one C r minus one, total number of non decreasing functions या total number of non increasing function. देखो ध्यान दो, नॉन decreasing फंक्शन का मतलब क्या? नॉन decreasing फंक्शन का मतलब या तो कांस्टेंट हो या इक्वल हो या ग्रेटर हो। देखो जैसे ये फंक्शन इंक्रीज किया, कांस्टेंट हुआ, इंक्रीज कर गया, है ना, ये हो गया नॉन decreasing. नॉन decreasing का मतलब या तो इंक्रीज करे या कांस्टेंट हो। इसी प्रकार नॉन increasing का मतलब या तो डिक्रीज करे या कांस्टेंट हो। अब इसका फार्मूला देखो यहां पर ये है, देखो ये फार्मूला याद करो वही है जिसमें हम n एक जैसी चीजों को r डिफरेंट चीजों में बांटते थे, है ना, n एक जैसी चीजों को r अलग अलग लोगों में बांटते थे। ये फार्मूला कब लगता था? जब ऐसा होता था x1 x2 से लेकर के xr बराबर n। तो मैंने बताया था कि n डिफरेंट चीजें r अलग अलग आदमियों में बांटनी है तो ये फार्मूला वहां पर आता था। या ऐसा कह दो कि इस इक्वेशन के नंबर ऑफ सॉल्यूशंस ये हुआ करते थे। तो देखो ये फार्मूला कई जगह पर काम आया। एक तो यहां पर काम आया था कि मान लो n एक जैसी चीजें r लोगों को बांटनी है, एक यहां पर काम आ रहा है। फिर मैंने बताया था कि यहां पर भी काम आता है, मान लो वन माइनस एक्स की पावर माइनस are है और इसमें हमें चाहिए है कोफिशिएंट ऑफ एक्स की पावर n, तो वो भी यही होता है n plus r minus one C r minus one, है ना। वन माइनस एक्स की पावर माइनस are है और एक्स की पावर n का कोफिशिएंट चाहिए तो भी यही फार्मूला। तो इसलिए इस फार्मूले को याद है हमें, इसलिए हमने एलिमेंट्स को यहाँ बदल दिया, इसमें n ले लिया, इसमें r ले लिया, है ना। अब देखो यहाँ पर भी वही चीज है कि जैसे इसमें क्या हो सकता है, अगर a1 b1 पर गया है तो a2 b2 पर जाए या a2 b1 पर भी आ सकता है। मतलब ऐसे मान लो एक पॉइंट x1 है, उसकी वैल्यू y है, तो x2 की वैल्यू भी y हो सकती है या उससे ज्यादा भी हो सकती है। तो इसलिए यहां पर यह फार्मूला आया। मतलब हमारे पास क्या है कि n एक जैसी चीजें हैं, इन्हें r लोगों में डिस्ट्रीब्यूट करना है, है ना, r लोगों में डिस्ट्रीब्यूट करना मतलब हो सकता है तीन चीजें एक के पास चली जाएं, अगली दो चीजें एक के पास चली जाएं, बाकी सब अलग अलग के पास जाएं, कुछ भी हो सकता है। इसलिए ये फार्मूला आया, n एक जैसी चीजों को r अलग अलग, हालांकि ये एलिमेंट्स अलग अलग हैं फिर भी वो एक जैसी क्यों है, क्योंकि यहाँ पर हम कॉम्बिनेशन ले रहे हैं। कॉम्बिनेशन में क्या होता है कि चीजों को इंटरचेंज करने से फर्क नहीं पड़ता है, यहाँ पर इंटरचेंज तो करना नहीं है, तो हमने इन सारी की सारी n चीजों को एक जैसा मान लिया, तो n एक जैसी चीजों को r चीजों में डिस्ट्रीब्यूट करना है, तो क्या होगा, n plus R minus one C R one. हालांकि ये एलिमेंट्स एक जैसे नहीं होते हैं, ये एलिमेंट्स होते हैं अलग अलग, लेकिन उनको एक जैसा मान लिया जाता है क्योंकि हम एक्चुअली यहाँ पर कॉम्बिनेशन का बात, कॉम्बिनेशन की बात करते हैं, क्योंकि यहाँ पर हम n चीज़ों को r में डिस्ट्रीब्यूट करते हैं बस, और कुछ नहीं। तो इसलिए इस फार्मूले को हमें याद रखना है। तो ये फार्मूले functions को लेकर के बनते हैं जिनकी यूँ ज़रूरत हमें परमुटेशन कॉम्बिनेशन में भी कई बार पड़ जाती है। इसको लिखो सब बच्चे ध्यान जरा पहले।